Hello everyone, welcome to the new video from LawBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आजकल एक बहुत ज़्यादा टर्म हेडलाइंस के अंदर है जिसको हम कहते हैं Sedition. रिसेंटली Disha Ravi का केस हुआ जहां उन्होंने एक Toolkit शेयर करी थी जो कि ग्रेटा थनबर्ग ने भी अपने ट्वीट शेयर की थी, लेकिन बाद में उन्होंने डिलीट कर दिया एंड पुलिस ने उनके ऊपर Sedition का केस लगा दिया। इससे थोड़ा सा पीछे जाएं तो जब सीएए के प्रोटेस्ट हो रहे थे तो Sharjeel Imam जो कि एक JNU के स्टूडेंट थे, उन्होंने उनके ऊपर भी Sedition का चार्ज लगा। एंड उससे और थोड़ा पीछे जाएं तो JNU के अंदर ही 2016 के अंदर जो वहाँ की यूनियन थी और वहाँ पे बहुत सारे ऐसे कुछ स्लोगनियरिंग हुई थी जो इसमें Kanhaiya Kumar और भी बहुत सारे कुछ लोग थे उसके अंदर, जिसके अंदर उनके ऊपर फिर उनकी Sedition का केस फाइल हुआ और अब उनका ट्रायल कोर्ट के अंदर चल रहा है। तो आज की वीडियो के अंदर हम ये जानने की कोशिश करेंगे Sedition, अगर मैं इसको हिंदी में ट्रांसलेट करूं तो इसको Raj Droh कहते हैं। तो इस Sedition का लॉ क्या है India के अंदर, ये कैसे आया और कब कौन सी सिचुएशन को Sedition माना जाता है, आज की वीडियो के अंदर मैं सब बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं Sedition, section 124 capital A Sedition के बारे में बात करता है जो कि आईपीसी के अंदर है। लेकिन जो आईपीसी 1860 में बना था, लॉर्ड मैक्यूले ने जो ये आईपीसी बनाया था, उसके अंदर Sedition नहीं था। इसको बाद में अमेंड करा गया 1870 के अंदर और इसके अंदर सेक्शन ऐड करा गया 124 कैपिटल ए। और ये किसने करा था ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। उनका नाम था James Fitzjames Stephen. उन्होंने इसको अमेंड करा था और इसके अंदर 124 कैपिटल ए का सेक्शन डाला था। ये क्यों डाला था कि उस समय जो Muslim preachers थे उनकी एक मूवमेंट चल रही थी जो कि Wahabi और Waliullah की ये मूवमेंट थी। तो इस मूवमेंट को suppress करने के लिए ब्रिटिशर्स ये Sedition का सेक्शन लेके आए थे और इसके लिए ताकि इस तरीके की मूवमेंट को कर्ब करा जा सके, नेशनल मूवमेंट्स को कर्ब करा जा सके, उनके लिए ये Sedition का सेक्शन लेके आए थे। कुछ बहुत फेमस पर्सनैलिटीज को भी इसके अंदर जेल में जाना पड़ा। फॉर एग्जांपल महात्मा गांधी को, एज वेल एज बाल गंगाधर तिलक के ऊपर भी government ने, अंग्रेजों ने Sedition का केस लगाया था और उनको जेल में कुछ समय काटना पड़ा था। तो अब फ्रेंड्स हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि Sedition का एक्चुअली लॉ क्या है। तो अगर मैं आपको 124 ए की वर्डिंग पढ़ के सुनाऊं तो ये कहता है Sedition as per law is defined in any words either spoken or written or by signs or by visual representations that could bring or attempt to bring either, ये तीन वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हेट्रेड, कंटेम्प्ट और एक्साइट, और bring to excite any dissatisfaction including disloyalty or any feeling of enmity towards the government established by law. तो ये तो Sedition है।
अब अगर कोई ऐसा Sedition करता है, यानी कि डिसअफेक्शन अगेंस्ट government या डिसलॉयल्टी लेके आता है, तो उसके लिए पनिशमेंट क्या दी गई है? इसके अंदर मिनिमम थ्री ईयर से लेके लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की पनिशमेंट हो सकती है। इसके अलावा फाइन भी कोर्ट इंपोज करा, कर सकता है। तो अब फ्रेंड्स हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India हमें आर्टिकल 19(1)A में freedom of speech and expression देता है, तो क्या हम स्पीच एंड एक्सप्रेशन की अगर हमें फ्रीडम है तो क्या हमारे ऊपर Sedition की रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है? क्योंकि वो आर्टिकल 19(2 में तो मेंशन नहीं है, यानी कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में Sedition तो आता नहीं है, तो Sedition कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है या नहीं है? सबसे पहले अगर मैं आपको बात करूं कि 2019 के अंदर, थोड़ा सा अभी पहले की बात बताता हूं, 2019 के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने राज्यसभा के अंदर एक रिटर्न स्टेटमेंट दी थी और ये बोला था कि Sedition के अंदर वो कोई भी अमेंडमेंट नहीं करेंगे, ना ही कोई भी उसको रिपीलमेंट उसका करेंगे। रीजन बीइंग उन्होंने कहा कि टेररिस्ट से, सेसेशनिस्ट से एंड एंटी नेशनल एलिमेंट से फाइट करने के लिए Sedition का लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये हम मानते हैं। उसके बाद अगर मैं इसकी हिस्ट्री में जाऊं तो जब भारत आजाद हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशन भी बन गया था, तो कई सारे Sedition के केसेस आए। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने रामनंदन वर्सेस स्टेट के केस में यह बोला कि जो Sedition है ये अब वॉइड हो जाएगा। Sedition को उन्होंने इनवैलिडेट कर दिया और उन्होंने बोला कि जो भी government है उसको सिर्फ पार्लियामेंट में ऑपोजिशन तो नहीं चाहिए, इसके अलावा मतलब पार्लियामेंट में ऑपोजिशन तो चाहिए ही चाहिए, इसके अलावा उसको अप्रूवल और हर सिटीजन के पास राइट है अप्रूवल या डिसअप्रूवल होने का government के वर्क के ऊपर। एंड इस वजह से 19(2 में ये कि ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इस वजह से हम Sedition को इनवैलिड कर देते हैं, यानी कि Sedition लॉ खत्म कर देते हैं। उसके बाद अपील गई Supreme Court में 1962 में, Kedarnath versus state of Bihar का एक केस था जिसमें Supreme Court ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो रूलिंग थी उसको ओवर रूल कर दिया और ये बोला कि जो government एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ है उसका मतलब क्या है? Government एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ का मतलब है स्टेट, एंड स्टेट की स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ये Sedition का लॉ। एंड अगर स्टेट की स्टेबिलिटी ही नहीं रहेगी तो स्टेट की एग्जिस्टेंस भी बहुत जेप्रडी में आ जाएगी, तो इसलिए Sedition इंपॉर्टेंट है। लेकिन उन्होंने सेफ गार्ड्स भी लगा दिए थे। उन्होंने बोला था कि कोई कितना भी बिटर कमेंट करे या कैसा भी कमेंट करे उसको Sedition नहीं माना जाएगा अनलेस एंड अनटिल वो वॉयलेंस किसी तरीके से इंसाइट ना कर रहा हो या हिंसा ना भड़का रहा हो या किसी तरीके से, तो जब तक वो फीलिंग्स वो जनरेट नहीं कर रहा वॉयलेंस की, तब तक किसी भी चीज को, किसी कमेंट को Sedition नहीं माना जाएगा। उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट की एक बहुत फेमस रूलिंग थी Pankaj Butalia versus Central Board of Film Certification की। इसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला जब भी आप Sedition के वर्ड्स या स्पीच देख रहे हो तो आपको उसे एज अ होल देखना है, ऐसा नहीं है कि आप कुछ आइसोलेटेड पार्ट्स देखो, आपको जो भी स्पीच थी, जो भी मटेरियल था उसको एज अ होल देखना है और एज अ होल देख के लगे कि वो सिडिशियस है तो ही, या वो वायलेंस इंसाइट कर सकता है तो ही उसको Sedition माना जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अब अगर हम आगे चले तो नेक्स्ट चीज जो हुई थी जब then prime minister of India Indira Gandhi ji का मर्डर हुआ था, एंड तब एक केस था Balwant Singh versus state of Punjab. वहां पे क्या हुआ था, कुछ लोगों ने मिलकर कोर्ट के बाहर ये नारे लगाए थे, खालिस्तान जिंदाबाद और राज करेगा खालसा। तो ये कोर्ट ने डिसाइड किया कि क्या ये Sedition है या नहीं है। तो कोर्ट ने बोला कि जस्ट बिकॉज थोड़ी सी स्लोगनियरिंग हुई इसको हम Sedition नहीं मानेंगे जब तक ये जो वर्ड्स हैं ये किसी तरीके की वॉयलेंस या किसी तरीके का आर्म्ड रिबेलियन नहीं ये क्रिएट करते, तब तक ये चार छह स्लोगन्स को हम किसी भी तरीके से ये नहीं मानेंगे कि ये डिसलॉयल्टी या डिसअफेक्शन लाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या स्टेट के अगेंस्ट। एंड लास्ट फ्रेंड्स, आपको जान के भी हैरानी होगी कि then finance minister of India 2015 में अरुण जेटली के अगेंस्ट भी Sedition का केस लिखा था। एंड उनके अंदर क्या हुआ था कि उन्होंने एनजेएसी को लेकर एक आर्टिकल लिखा था अपने फेसबुक के ऊपर, जिस पे एक यूपी के कोर्ट ने कॉग्निजेंस ले लिया था और उन पर Sedition लगा दिया था। तो यूपी का जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है उसने ये बोला कि जब तक जो मटेरियल है उससे आर्म्ड रिबेलियन नहीं होता, इंसुरेक्शन नहीं होती, वायलेंस नहीं होती या आर्म्स लाने के लिए किसी को इंसाइट नहीं किया जाता या अबेट नहीं किया जाता, तब तक उसको हम Sedition नहीं बोलेंगे। तो ये सारे केस लॉज देख के हमें ये बात क्या क्लियर हो गई कि जब तक कोई चीज किसी तरीके की वॉयलेंस, आर्म्ड रिबेलियन या आर्म्स को इंसाइट ना करे तब तक उसको हम एक सिडिशियस नहीं मानेंगे, उस उस एक्ट को हम Sedition नहीं मानेंगे। तो अब हमें यह देखना है कि कोर्ट क्या Kanhaiya Kumar, Umar Khalid या उसके बाद Sharjeel Imam, Disha Ravi, इन सबको Sedition के अंदर कन्विक्ट करता है या नहीं करता। अब कोर्ट को ये चीजें फाइंड आउट करनी है कि ये चीजें वॉयलेंस क्रिएट कर सकती थी या नहीं कर सकती थी। तो फ्रेंड्स, मैं आपकी भी जनरल नॉलेज के लिए बुला रहा हूं कि आपके पास कंप्लीट फ्रीडम ऑफ स्पीच है, अनलेस एंड अनटिल आप किसी को वॉयलेंस के लिए अबेट ना करो तब तक उसको Sedition नहीं माना जाएगा। लेकिन बहुत बार यह भी देखा गया है कि ये जो 124A है इसको गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा मिसयूज किया है। जहां पे कोई छोटा ऑफेंस भी होता था वहां भी 124A का ऑफेंस लगा दिया गया है। So it is high time कि Supreme Court को या हाई कोर्ट्स को कुछ गाइडलाइंस बनानी चाहिए लेके कि कब हम एक्चुअली में गवर्नमेंट या पुलिस इसके ऊपर किसी पर्सन के ऊपर Sedition लगा सकती है या नहीं लगा सकती, क्योंकि ये एक बहुत ही सीरियस ऑफेंस होता है जिसमें लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की भी सजा हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैंने आपको Sedition के बारे में कंप्लीटली बताया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलूंगा। आप अपने सजेशंस मुझे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर भी बता सकते हो। So thanks a lot, all the best, God bless you.